गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट्स, ये आपका science का चैप्टर सेवन है द प्लांट वर्ड्स, जिसमें आपको फ्लावर के बारे में बता रहे थे। A flower consist of the following part, जिसमें आपको पेडिकल, सीपल्स और पीटल्स के बारे में बता चुके थे। अब नेक्स्ट है आपका फोर नंबर स्टामेंस। स्टामेंस क्या होता है? Within the petals there are long and thin structure called the stamens. These are male reproductive part of the flower. They consist of anther. Stamens क्या होता है? तो आप लोगों ने पंखुड़ियों के भीतर लंबे और पतले स्ट्रक्चर देखे होंगे जिन्हें स्टामेंस कहते हैं। जैसे आप लोग अगर अड़हुल का फूल देखिए जो रेड कलर का होता है, उसके बीच में स्टामेंस होता है। या आप लोग स्ट्रक्चर में देख सकते, मतलब इसमें डायग्राम में देख सकते हैं कि एंथर, ये स्टामेंस क्या है। There are male reproductive part of the flower, they consist of anther. और ये क्या है? मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट होता है। क्या स्टामेंस जो होता है ये क्या है? मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट होता है किसी फ्लावर का। इसमें क्या कंसिस्ट होता है? तो एंथर। हम लोग एंथर के बारे में देखते हैं। और ये स्टामेंस कैसा होता है? तो ये एक हम हिबिस्कस फ्लावर का डायग्राम दिखा रहे हैं आप लोगों को। स्टामेंस आप लोग इस पिक्चर में देख सकते हैं कि स्टामेंस क्या है। बीच में लॉन्ग एंड थिन स्ट्रक्चर जो है, जैसे हम इसको अंडरलाइन कर दिए आप लोगों को समझने के लिए। ये क्या आपका स्टामेंस है। They consist of anther. Anther क्या होता है वो भी अब हम लोग जानते हैं। The swollen tip of each stamen is called the anther. हम लोग पहले स्टामेन देखें, स्टामेन क्या होता है आप लोग फ्लावर में, आपको हिबिस्कस फ्लावर में देखा है, और आप कोई भी फ्लावर देखिएगा सब में स्टामेंस मौजूद होता है बीच में, जिसके ऊपर एक स्वेलन टिप होता है, मतलब फूला हुआ टिप होता है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं? एंथर कहते हैं। The anther consist powdery substance called pollen grains. और आप जब भी एंथर को देखिएगा, टच कीजिएगा, तो वो उसमें क्या होगा? पाउडर के जैसा सब्सटेंस होता है, जिसको पॉलन ग्रेन्स कहते हैं। आप लोगों ने फ्लावर देखा होगा, ताज़ी ताज़ी फूल, उसको टच किया होगा तो आप लोग देख महसूस किए होंगे कि आपके हाथ में कुछ एकदम मुलायम जैसा चीज़ पाउडर लग गया है, तो उसी को हम लोग पॉलन ग्रेन्स कहते हैं। The anther is joint to the thalamus through the filament. और ये एंथर जो होता है वो किसके द्वारा ज्वाइंट रहता है? तो थैलामस से, तो फिलामेंट के द्वारा। जैसे स्टामेंस देखिए आप, स्टामेंस कैसा होता है? लंबा जैसा।
और उसमें एंथर लगा हुआ रहता है। तो वो जो लंबा जैसा पार्ट होता है उसको क्या बोलते हैं हम लोग, फिलामेंट कहते हैं। जैसे आप लोग हिबिकस के उसमें देखें कि एक लंबा जैसा पार्ट था। It is a long stalk like structure, they form the third circle in a flower. और ये इसका स्ट्रक्चर कैसा होता है, तो लंबा स्ट्रक्चर होता है, लंबा स्टॉक मीन्स क्या हुआ, जैसे घास फूस हुआ तो उस टाइप का होता है। और ये थर्ड सर्कल का निर्माण करता है। जैसे कि आप लोगों ने पढ़ा था कि फर्स्ट सर्कल का निर्माण किसने करता है किसी भी फ्लावर में, तो वो है सीपल्स, फर्स्ट सर्कल था। और सेकंड सर्कल कौन बनाता है, पीटल्स। और थर्ड सर्कल जो है वो ये स्टामेंस में ही बनता है। कई सारे फिलामेंट थैलेमस के साथ जुड़ा हुआ रहता है, ये थर्ड सर्कल बनाता है। जैसे कि आप लोग पेज नंबर सिक्सटी में देख सकते हैं सबसे ऊपर फर्स्ट डायग्राम में कि थैलेमस आपका सीपल्स जो है वो आपका बनाता है फर्स्ट सर्कल, और पीटल्स आपका सेकंड सर्कल, और उसके बाद बहुत सारे फिलामेंट निकले हुए हैं जिसमें एंथर लगा हुआ है, वो आपका थर्ड सर्कल बनाता है। फिर आपका नेक्स्ट है आगे carpel. The carpel is flask shaped organ in the center of a flower. It is also called the pistil. It is the female reproductive organ of the flower. It consists of three parts. अब कार्पेल में क्या है, ये कैसा दिखता है, तो फ्लास्क के जैसा, जैसे कि आप लोग पिक्चर में देख सकते हैं। फ्लास्क क्या होता है, फ्लास्क होता है सुराही, आप लोग देखे होंगे मिट्टी का घड़ा होता है, एक सुराही होता है जो नीचे से गोल रहता है और ऊपर जाके पतला हो जाता है। जैसे आप लोग देख सकते हैं पेज नंबर सिक्सटी में, और ये पिक्चर देख सकते हैं कि ये क्या है, फ्लास्क के जैसा है, आप लोग सुराही के जैसा ही दिख रहा होगा। It is also called the pistil, और ये पिस्टिल कहलाता है, इसे पिस्टिल भी कहते हैं। It is the female reproductive organ of the flower, ये फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन कहलाता है। जैसे कि इससे पहले आप लोगों को बताया कि स्टामेंस क्या होता है, वो मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम है और ये फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम है। It consist of three parts. Carpel में भी जो है इसमें थ्री पार्ट्स कंसिस्ट हैं, तो क्या है वो, स्टिग्मा, स्टेल और ओवरी। इसमें हम फर्स्ट पढ़ते हैं स्टिग्मा के बारे में। It is a small round and sticky part of the carpel located at the top of the stele. Its function is to trap the pollen grains which will begin the process of fertilization. Stigma कैसा होता है, तो it is a small round and sticky part. ये क्या होता है, मतलब बहुत ही छोटा होता है और राउंड गोल होता है, स्टिकी मतलब स्टिक के जैसा, छड़ी के जैसा होता है ये पार्ट। और ये कहाँ पे लोकेटेड होता है, तो ये carpel located at the top of the stele, और ये स्टेल के सबसे ऊपर होता है, जैसे कि आप लोग पिक्चर में देख सकते हैं ये कहाँ पे है। और ये इसका काम क्या है, फंक्शन क्या है, तो ये ट्रैप करता है पोलन ग्रेन्स को। पोलन ग्रेन्स क्या होता है, तो आप लोगों को जो बताए थे इससे पहले एंथर में कि वो पाउडरी सब्सटेंस होता है उसको ट्रैप करता है और तब ये फर्टिलाइजेशन शुरू होता है। जैसे फूल से फल बनता है और जब तक स्टिग्मा में पॉलन ग्रेन्स नहीं जाएगा, एंथर का डस्ट उसमें नहीं जाएगा, तब तक फूल से फल नहीं बनेगा। जैसे कि आप लोग देखे होंगे कई सारे प्लांट्स में फूल तो आते हैं पर फल नहीं बन पाते हैं। तो किस कारण से? तो वो स्टिग्मा में जो है वो डस्ट पार्टिकल नहीं जा पाता है। इसमें आप नेक्स्ट आगे पढ़िएगा पॉलिनेशन एंड फ्रूट फॉर्मेशन, उसमें आपको अच्छे तरीके से समझाएँगे कि कैसे इंसेक्ट्स या एयर कैसे पोलनाइजेशन में हेल्प करता है और कैसे फूल से फल बनता है, कैसे ये फर्टिलाइज मतलब ये कैसे फर्टिलाइजेशन होता है इसका, तो उसका प्रोसेस यहीं पे होता है। किसमें? तो स्टिग्मा में। स्टेल ओवरी और type of flowers, function of flowers, ये हम नेक्स्ट वीडियो में बताएँगे आपको। ये पूरा पेज, उसके बाद आपका चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा ये। आज के लिए बस इतना ही, thank you. अगर आपको समझ में नहीं आया होगा तो हम आपको फ्लावर के बारे में फिर से एक बार बता सकते हैं। Thank you.